हमारे रिलेशन तकरीबन सात सालों से थे। इस बीच में लास्ट बार मीटिंग के दौरान DR YOGITA जब हमारे मेरी कार में बैठी तो शुरुआत से ही इतने झगड़े स्टार्ट हो गए और इतनी ज़्यादा हॉट टॉक स्टार्ट हो गई कि जिसमें मुझे मैंने गला दबा के उनकी हत्या कर दी। और जब मुझे ये लगा कि गला दबाने के बाद भी वो उनकी मृत्यु नहीं हुई है तो जनरली मैं अपने एक गाड़ी में चाकू रखता हूँ, उससे मैंने उनके सर पे वार किया और एक सुनसान इलाके में उनकी बॉडी को फेंक दिया।
नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. AGRA में DR YOGITA की जो बहुजन समाज से थी उनकी हत्या कर दी जाती है। DR YOGITA पीजी कर रही थी, गायनकोलॉजिस्ट थी और विवेक तिवारी नाम का शख्स जो है वो उनकी हत्या कर देता है। ये वीडियो आपने देखा, ये वीडियो विवेक तिवारी का ही वीडियो है। इनके घर में ब्यूरोक्रेट्स हैं, पुलिस अधिकारी के ये बेटे हैं, खुद एमबीबीएस डॉक्टर हैं, एमडी नहीं हो पाया था इनसे, लेकिन योगिता जो थी वो इनसे बड़ी डॉक्टर थी। ये चीज़ इनको रास नहीं आया। इनकी जान पहचान हो सकता है होगी, जैसे ये वीडियो में बता रहे हैं इनकी होगी, लेकिन ये झूठ पर झूठ बोल रहे हैं। ये वीडियो में कह रहे थे कि मैंने चाकू से मारा, मैं गाड़ी में चाकू लेके घूमता था। सच्चाई ये है कि उसको गोली मारी गई है। दूसरी बड़ी बात है कि योगिता के अपहरण का केस पहले ही दर्ज करा दिया था उनके घर वालों ने। उन्होंने अपने घर वालों को बता दिया था कि उनको परेशान किया जा रहा है, उनकी जान को खतरा है। उनके अपहरण का केस दर्ज करवा दिया गया था। अगर पुलिस और तेज़ी से इनिशिएटिव लेती तो आज एक देश की होनहार डॉक्टर जिस पर लाखों करोड़ रुपए सरकार के भी खर्चे होंगे वो बच जाती। लेकिन समझिए कि ये वीडियो क्यों डाला गया है, एक हत्यारा क्यों वीडियो डालता है जिस पर हत्या का आरोप है। मैं हत्यारा नहीं कह रहा हूँ अभी, मैं हत्या का आरोपी ही कह रहा हूँ। एक हत्या का आरोपी क्यों वीडियो डाल रहा है? दरअसल उसको विश्वास है कि सिस्टम में बैठे लोग उसको बचा लेंगे। दरअसल वो चाहता है कि ये जो हत्या है, प्लान्ड हत्या है, प्लान्ड मर्डर है, 302 का मामला, उसको गैर इरादतन हत्या में तब्दील किया जाए। मतलब हाथापाई हुई, उसने भी मुझे मारने की कोशिश की, मैंने भी उसको मार दिया। सोचिए कितने शातिर होते हैं लोग, कितने बदमाश होते हैं लोग, और कितनी ताकत है और कितनी होशियारी से ये लोग करते हैं कि हत्या कर देते हैं, फिर वीडियो जारी कर देते हैं और कोशिश करते हैं कि गैर इरादतन की हत्या का हम पर केस चले और हो सकता है कि हम बरी हो जाएं। आप कल्पना नहीं कर सकते इस देश में किस तरह से जाति का जो रसूख है वो कितना काम करता है। अखबारों में जिस तरह से खबरें छप रही है कि आखिरी मुलाकात के बहाने बुलाया, शादी से इनकार कर ले, ले ली जान। एक पंकज झा पत्रकार है आज तक एबीपी न्यूज का, वो इसकी बात को कोट करके लिखता है। मैंने उनको ट्वीट रीट्वीट किया कि पंकज झा जी, कोई चाकू लेके घूमता है और आप कह रहे कि हाथापाई हत्या हो गई। वो जो कह रहा है उसका बयान ही सच है। हत्यारा जिस पर हत्या का आरोप है वो सच है। वहाँ के कुछ लोगों से मेरी बातचीत हुई, उन्होंने कहा कि वो लगातार फॉलो अप कर रहा था। उसने तब ये वीडियो बनाया जब उसे पता चल गया कि वो पकड़ा जाएगा। सीसीटीवी में उसकी फुटेज दिख गई, कुछ लोगों ने उसे पहचान लिया, नहीं तो वो बार बार अपने कुछ जानकारों को फ़ोन करके पूछ रहा था कि इस मामले में क्या हुआ, अपहरण, वो लड़की मिली कि नहीं मिली। अगर गैर इरादतन हत्या थी तो वो हत्या के बाद सीधे पुलिस के पास क्यों नहीं पहुंचा? उसने क्यों नहीं कहा कि मुझे मुझसे हत्या हो गई है? इसका मतलब है कि उसने पूरी कोशिश की बचने की, लेकिन जब पुलिस की पकड़ उस तक पहुंचने लगी तब उसने वीडियो बनाया ताकि हत्या को गैर इरादतन हत्या में तब्दील कर दिया जाए। और सवाल उठता है कि क्या कोई आरोपी पुलिस की देखरेख में वीडियो बना सकता है? उनका फेसबुक प्रोफाइल पर जाके वीडियो देखिए, रसूखदार लोग हैं, पुलिस के रसूख वाले लोग हैं, और एक बहुजन बेटी की किस तरह से हत्या कर दी जाती है और सबको जला देता लेकिन बच्चों के आने पर भागा। योगिता ने थप्पड़ मारा, मैंने उसका गला दबा दिया। सोचिए ये कोश, ये कहानी गढ़ी जा रही है और अखबार उसमें शामिल है। अब अगर योगिता से शादी करता तो मेरी बहन कुंवारी रह जाती। टोल पार करके फेंकी गई रिवॉल्वर, रास्ते में कपड़े, पहले से सिर में गोली मारी फिर पेट में। बताइए, ये पहले कह रहा था वीडियो में कि चाकू से मारा, अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आ रहा है कि गोली मारी गई है। कितना झूठ बोल रहा है। इसको लेकर आज देश भर में CANDLE MARCH है। और मैं फिर कहना चाह रहा हूँ, अब बहुजन समाज के लोगों को, उन लोगों को निशाना बना बनाया जा रहा है जो डॉक्टर है, इंजीनियर है, ब्यूरोक्रेट्स हैं, आईएएस है, आईपीएस है। फूलन देवी को गोली मार दिया गया था, इनको गोली मार दिया गया, पायल तडवी को मरने के लिए मजबूर किया गया, रोहित वेमुला को मजबूर किया गया, डेल्टा मेघवाल आपके सामने रोज ऐसे जो कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, कैंपस में पढ़ने लिखने वाले लोग हैं, डॉक्टर है, इंजीनियर है, प्रोफेसर है। अब जातिवाद का रंग बदल गया है। अब आप जातिवाद गांव में नहीं है। उन आप रिक्शा चलाइए, मजदूरी कीजिए, ठेला चलाइए, गरीब रहिए, उनको कोई दिक्कत नहीं। आप टॉयलेट साफ कीजिए, उनको कोई दिक्कत नहीं। उनको दिक्कत है कि आप बहुजन समाज के लोग, S C, S T, O B C के लोग जो कल तक मजबूर थे, उनके टुकड़ों पर पलते थे, वो आज अपने बच्चे को doctor, engineer, IAS, IPS, bureaucrats, MP कैसे। मैं इसीलिए कह रहा हूँ, ये जो लड़ाई है ये गरीब गुरबा नहीं लड़ सकता। बहुजन समाज का जो पढ़ा लिखा तबका है, जो नौकरी पेशा तबका है, जो बिजनेसमैन तबका है, उसको निकल के आना पड़ेगा, सिस्टम से जूझना पड़ेगा और अपने ही लोगों को बचाना पड़ेगा। नहीं तो आज योगिता की हत्या हुई है, कल डेल्टा मेघवाल की हत्या हुई थी, उससे पहले पायल तडवी को मरने के लिए मजबूर किया गया था, उससे पहले रोहित वेमुला, और न जाने हजारों लाखों लोगों को कॉलेज यूनिवर्सिटी में मरने के लिए मजबूर किया जाता है, अंगूठा काटा जाता है। अगर हम अब भी चुप रहें तो हमारे बच्चे को, हमारे नस्लों को इसी तरह से मरने के लिए मजबूर करता किया जाता रहेगा, मारा जाता रहेगा और हम कुछ नहीं कर पाएंगे।
आज योगिता गौतम को न्याय दिलाने के लिए आज देश भर में लोग CANDLE MARCH कर रहे हैं। आप भी इसमें शामिल होइए और अपने तरीके से न्याय कीजिए। जहां भी आप हैं, जिस घर में हैं, एक मोमबत्ती जलाइए योगिता वर्मा, योगिता गौतम को न्याय के लिए। हमने एक बहुजन बेटी ही नहीं, एक देश का धरोहर, देश का बड़ा डॉक्टर खो दिया है। और ये किसी, ये सब के पीछे जाति है, जातीय अहंकार है। आप समझ सकते हैं कि कहाँ से इतनी हिम्मत आती है कि अगर कोई लड़की किसी की बात न माने तो हम उसको गाड़ी में उठा लेंगे, किडनैप कर लेंगे और उसकी हत्या कर देंगे और उसके बाद वीडियो ही बनाएंगे। आप कल्पना कर सकते हैं कि इस देश में जाति का जहर, जाति का अहंकार, जाति की ताकत कैसे दिमाग में भरा हुआ है। और एक तो नीम ऊपर से, एक तो करेला उस पर से नीम चढ़ा, और सत्ता में जो लोग बैठे हुए हैं वो कैसे जातिवाद को खुलकर बढ़ावा दे रहे हैं। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।